गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज आपके लिए लेकर आया हूँ निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष में अंतर। निकट दृष्टि दोष क्या होते हैं, दूर दृष्टि दोष क्या होते हैं और दोनों में अंतर क्या होते हैं, ये आपको पूरे डिटेल्स में बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। निकट दृष्टि दोष, नज़दीक की वस्तुएँ साफ साफ दिखाई देती हैं और दूर की वस्तुएँ दिखाई नहीं देती है, उसे निकट दृष्टि दोष कहा जाता है। कहने का मतलब है दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को नज़दीक की वस्तुएँ साफ साफ दिखाई देती है और दूर की वस्तुएँ साफ साफ दिखाई नहीं देती है, उसे निकट दृष्टि दोष कहा जाता है। दूर दृष्टि दोष, दूर की वस्तुएँ साफ साफ दिखाई देती है और नज़दीक की वस्तुएँ साफ साफ दिखाई नहीं देती है, उसे दूर दृष्टि दोष कहा जाता है। कहने का मतलब है दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को दूर की वस्तुएँ साफ साफ दिखाई देती है और नज़दीक की वस्तुएँ साफ साफ दिखाई नहीं देती है, उसे दूर दृष्टि दोष कहा जाता है। अब दोस्तों आगे आपको बताएंगे निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष में अंतर। निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष, निकट की वस्तुएँ स्पष्ट दिखाई देती है और दूर की वस्तुएँ दिखाई नहीं देती है, निकट दृष्टि दोष। दूर दृष्टि दोष, दूर की वस्तुएँ स्पष्ट रूप से दिखाई देती है और नज़दीक की वस्तुएँ उसमें दिखाई नहीं देती है, तो दूर दूर दृष्टि दोष कहलाती है। निकट दृष्टि दोष में नेत्र लेंस की वक्रता बढ़ जाती है, जिससे फोकस दूरी कम हो जाती है। दूर दृष्टि दोष में नेत्र लेंस की वक्रता घट जाती है, जिससे फोकस दूरी बढ़ जाती है। निकट दृष्टि दोष में किरणें रेटिना के पहले ही प्रतिबिंब बना देती है। दूर दृष्टि दोष में रेटिना के आगे बनाती है प्रतिबिंब। निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, जबकि दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।